कहते हैं शादी साथ जन्मों का बंदन होती है कई लोग इसे मर कर भी निभाते हैं तो कुछ ऐसे भी है जो कुछ सालों में ही उप जाते हैं ऐसा ही मामला इंदौर के सदर बजाथ थाना शेत्र का है यहां पती ने अपना बीस साल का रिष्टा तीन शब्द कहकर खत्म कर दिया इतना ही नहीं बीस सालों तक जिंदगी की हर कदम पर पती का साथ निभाने वाली पत्मी और दो बच्चों को घर से भी बेगर कर दिया ऐसा इसलिए क्योंकि दोनों के बीच मामुली विवाद हुआ था जिसकी आज में पती पत्नी का रिष्टा जुलस गया हाला कि पत्नी ने एक्षिन लिया तो कुछ ही देर में पत्ती हवालात में नजर आया बक्रो का कारोबार करने वाले मोहमत खालीद कुरेशी निवासी गफुर खांकी बजरिया का निकाद जाहिद बी से हुआ था उनके अच्छा और पंद्रा साल के दो बेटे हैं दरसल दोनों के बीच बुदवार को किसी बात पर विवाद हुआ था विवाद बढ़ा तो पती ने घर की धहलीज पर खडे होकर पत्नी को तलाक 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 कहकर रिष्टा तोड़ दिया इतना ही नहीं उसने पत्नी के साथ दोनों बेटों को भी घर से बाहार निकाल दिया इसकी जानकारी जाहिदा ने अपने परीजनों को दी परिजनों ने खालीद को समझाया लेकिन वो नहीं माना आखिरकार याहिदा ने खाकी का दर्वाजा खटकटाया और पुलिस ने भी एक्शन लेते हुए आरूपी पती को गिरफतार कर हवालात में डाल दिया दरसल यह है मामला थाना सदरवजार छेतर के अंतरगत गफूर खांकी बजरिया इलाके का है जिसमें की एक मुहमत खाले कुरिशी नामक बेक्टी के द्वारा अपनी पत्नी से बिवाद के चलते उसे तीन वार तलाग तलाग कहकर के छोड़ देने की बात कही गई पीड़िता के दोरा थाना सदरवजार में आकर इसकी शकायद दरज कराई गई है जिस पर हमने जो नवीन एक्ट है मुसलिम महला बेवापर अधिकार अधियम 2019 इसके तहए धराचार के तहए प्रक्रण दरज करे किया गया है और आरोपी को ग्रफदार कर लिए गया